आज के दिन मैंने कोई नशा नहीं किया यार। आज का थॉट्स मेरी लाइफ से बड़ा आइडेंटिफिकेशन मिल रही है मेरे को आज कि अपने सुधार के मार्ग पर मेरे को मज़े से ज़िंदगी को व्यतीत करना है यार। लेकिन आ, मेरी ज़िंदगी का जो अपना पर्सनल एक्सपीरियंस रहा आ, मैंने 19 साल एडिक्शन में फंसा रहा और मैंने मज़े को केवल अपने नशे के साथ जोड़ा हुआ था। और उस मज़े के कारण मेरी ज़िंदगी में एक जो ऐसा ख़तरनाक दर्द आया और उससे बाहर आने के लिए मेरे पास कोई रास्ता नहीं मिल रहा था और सब कुछ गवा चुका था मैं, क्योंकि मैं एक मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करता हूँ। मैं छोटी उम्र में मेरे फादर एक्सपायर हो गए थे और मेरी घर की पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरी मदर के ऊपर थी। घर के अंदर मैं सबसे बड़ा था और मेरा एक छोटा भाई, और समझ में नहीं आ रहा था कि घर चलेगा कैसे। लेकिन रियली मैं आज अपनी मदर के लिए काफ़ी अप्रिशिएट करता हूँ कि उन्होंने ज़िंदगी में मेरा साथ नहीं छोड़ा, क्योंकि एडिक्शन के समय दो तीन साल मेरे घर वालों को समझ में नहीं आया था कि मैं नशा कर रहा हूँ और मैं गलत रास्ते पे भटक चुका हूँ। लेकिन तीन साल के बाद जब मेरे घर वालों को पता लगा तो मेरे घर के अंदर एक खलबली, एक तूफ़ान आ चुका था। और क्योंकि मेरी मदर ने एक बात बोली थी जब मेरे पापा एक्सपायर हुए थे कि कोई बात नहीं, अगर मेरे हस्बैंड एक्सपायर हुए हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन मेरे दो बेटे हैं और ये मेरे को सपोर्ट करेंगे। लेकिन उसमें से एक बेटा मेरे जैसा बेटा, बहुत लाडला था मैं अपनी माँ का, और आज भी हूँ, ऐसा नहीं है आज नहीं हूँ, आज भी हूँ। और उस लाड़ प्यार ने शायद मेरे को बिगाड़ दिया और मैं अपने मदर का जो प्यार था उसका नाजायज़ फ़ायदा उठाता रहा और बहुत समझदार अपने आप को समझता था और अपने आप को सबसे शाना कि शायद इस घर परिवार के अंदर मेरे जैसा कोई है नहीं। लेकिन जिस तरीके से मेरे घर की जिम्मेवारियाँ मेरे सर पे होनी चाहिए थी, उन जिम्मेवारियों का कभी मेरे को एहसास नहीं हुआ और मैंने अपनी ज़िंदगी का एक रास्ता चुना अपने तरीके से। वो रास्ता था मेरी ज़िंदगी में मज़ा, और मैं उस रास्ते पे निकल पड़ा। लेकिन मैं भगवान का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि उस भगवान ने मेरे को भी एक सुंदर, एक अच्छा परिवार मेरे को मिला है आज। और शायद मैं जीने के भी काबिल नहीं था। अगर मैं अपनी लाइफ स्टोरी को शेयर करूँगा तो काफ़ी लंबा समय लग जाएगा, क्योंकि मेरे कर्म इस तरीके से हो चुके थे कि मेरी जो ज़िंदगी थी उसमें एक ही सिद्धांत था मेरी लाइफ के अंदर, केवल मैं अपने लिए जीता था। केवल जीने, जियो और जीने दो का सिद्धांत मेरी ज़िंदगी में कोसों दूर तक नहीं था यार।
मैं केवल जीता था अपनी ज़िंदगी को जीने के लिए, अपनी इच्छाओं को जीने, पूरा करने के लिए। और मेरी जो इच्छा पूरी कर दे, चाहे वो मेरी माँ हो, चाहे वो समाज के लोग हो, चाहे वो मेरा भाई हो, चाहे वो मेरे रिश्तेदार हो, वो मेरे लिए भगवान है। अदरवाइज़ वो मेरे सबसे बड़े दुश्मन है। क्योंकि मेरी पर्सनैलिटी बचपन से ऐसी रही है कि मेरे को सुनो, मैं किसी को ना सुनूँ, मेरे को दो, मैं किसी को ना दूँ, मैं वैसा हूँ। और मेरे को तीन प्रकार की यार मेरे को दोस्तों फेलोशिपिंग मिली। और पहली फेलोशिपिंग मेरे को मिली मेरा घर और एक मेरा परिवार, जहाँ मेरे को एक बड़े अच्छे संस्कार मिले थे। मेरे माता पिता बड़े आध्यात्मिक हैं और मेरे को याद है यार जब मेरे घर वाले मेरे को पूजा में बैठाते थे ना तो मेरे को बड़ा गुस्सा आता था और वो ज़बरदस्ती मेरे को पकड़ के बैठाते थे, मैं बैठना नहीं चाहता था। लेकिन छोटा होता था, बस चलता नहीं था और मैं बैठता था। वो बेचारे पूजा कर रहे होते थे, मैं उनको बीच बीच में डिस्टर्ब करता था, उठ उठ के भागता था, मेरी मदर बैठाती थी मेरे को। मेरे को याद है आज भी अपना बचपना, वो लड़कपन, वो सारी चीज़ें याद है। लेकिन इस एडिक्शन के दौरान वो लड़कपन और जो एंजॉय करना था वो ख़त्म हो चुका था यार। और जब मैंने नशा करना शुरू किया था तो मेरे को मालूम भी नहीं था कि शायद मेरी ज़िंदगी में इतनी अनमैनेजेबिलिटीज़ आ जाएंगी कि मैं पूरी तरीके से अपने आप को बर्बाद कर दूंगा। और वो मैंने किया यार, क्योंकि शायद मेरे पास कोई रास्ता नहीं था, शायद मेरे कर्म कर्मों ने मेरे को एक गलत रास्ते पे डाल दिया और जिसके कारण से मैं उस रास्ते पे चल पड़ा यार। मेरे को याद है मैंने एडिक्शन के अंदर वो सारे काम किए, झूठ मैंने बोला, चोरी मैंने की, और मेरे दिमाग में बड़ा ज़बरदस्त फितूर चलता था कि अभी मैं सड़कों पे नहीं आया हूँ और अभी मैंने बाहर किसी की चोरी नहीं की है। ये बहुत सॉलिड कॉन्फ्लिक्ट था मेरे दिमाग में कि मेरे साथ अभी मेरे घर वाले मुझे एक्सेप्ट करते हैं और जो नशा करने वाला है वो तो सड़क पे रहता है और कईयों को तो घर वालों ने भी निकाल दिया, लेकिन मेरे को ऐसा कुछ नहीं हुआ है मेरे साथ। और मेरे को जवाब मिलने शुरू हो गए थे कि बेटा जब तूने नशा करना शुरू किया था तब तेरी परिस्थितियाँ क्या थी और आज तेरी परिस्थितियाँ क्या हैं। और मेरे को जवाब मिला। और मैं जिस रिहैब सेंटर में मैं गया 96 के अंदर, रियली I am grateful, वहाँ पे मेरे को जो फेलोशिपिंग मिली उसके अंदर बड़ा एक पॉजिटिव इन्वॉल्वमेंट थी यार। मैं नया नया था और वहाँ पे एक चीज़ बहुत ज़बरदस्त थी कि घर जाने का नाम अगर कोई लेता था ना तो उसको बोलते थे भैया एक साइड में बैठ जा और यहाँ घर जाने का नाम मत ले, अपना दिमाग तो ख़राब कर रहा है और साथ में हमारा दिमाग मत ख़राब कर। लेकिन उस टाइम वो बातें समझ में नहीं आती थी मेरे को। वो मेंबर यहाँ बैठा है, प्रोग्राम की बातें करता था, मेरे को समझाता था और मैं उसको गालियाँ बकता था इस प्रोग्राम के प्रति कि क्या साला ईमानदारी है, क्या पेशेंस, टॉलरेंस, समझ में नहीं आती थी ये सब चीज़ें ना। और मैं उसको गालियाँ बकता था और भगवान को गालियाँ देता था, क्योंकि मैं तो वही इंसान हूँ ना कि भगवान मेरी इच्छा पूरी कर दे तो भगवान बहुत अच्छा है, और जहाँ मेरी इच्छा पूरी नहीं तो यार भगवान को भी मैं गाली देता था, मैं उसको गालियाँ बकता था उस मेंबर को।
और कहता है थोड़े दिन के बाद तेरे को सब कुछ समझ में आने लगेगा, सिर्फ आज के दिन उस भगवान से प्रार्थना कर कि आज के दिन भगवान मेरी मदद कर और यहाँ रहने में मेरी मेरे को सद्बुद्धि दे यार। लेकिन <laughs> मेरे जैसा इंसान जिसने उन्नीस साल नशा किया और पता नहीं दुनिया भर के मेरे को मैंने ट्रीटमेंट कराया, मैंने कहीं रुका नहीं था। लेकिन ये बात समझ में आने लगी थी धीरे धीरे कि मेरे जैसे इंसान को मेरे जैसे ही समझ सकता है। और मैंने उस ट्रीटमेंट सेंटर में बड़ा ज़बरदस्त नाटक किया और अपने हाथ पे ब्लेड मार लिए, क्योंकि मेरे घर वाले मेरी बात मानते थे, मेरी बात सुनते थे और उन्होंने कभी ये नहीं कहा कि हम तेरे को घर से बाहर निकाल देंगे। और मेरी मदर बेचारी six sixty year sixty five year old, वो बेचारी एवरी सैटरडे मीटिंग करती थी। और उन्होंने मेरे को एक महीने के लिए उस रिहैब सेंटर के अंदर डाला था, क्योंकि मैं अपने घर का बहुत बड़ा राक्षस था, बहुत बड़ा राक्षस। और मेरे घर वाले ये सोचते थे कि ये राक्षस किसी तरह इस घर से निकल जाए ताकि इस घर में शांति आ जाए। और उन्होंने मेरी बात मान ली कि ठीक है बेटा, हम तेरे को एक महीने के लिए डाल रहे हैं और एक महीने के बाद हम तेरे को वहाँ से ले आएंगे। और एक महीना मेरे वो दिमाग में रिजर्वेशन थी और वो रिजर्वेशन लेके मैं उस रिहैब सेंटर में पहुँचा था। और जब मैं एक महीना हुआ, मैं बड़ी बेताबी बेसब्री से इंतज़ार कर रहा था मेरे घर वाले आ जाने वाले और मेरे को ले जाने वाले हैं। वो एक रिजर्वेशन दिमाग में थी, क्योंकि मेरे को पता था मेरे घर वाले मेरी बात मानते हैं, मेरी बात सुनते हैं, वो मेरी बात क्यों नहीं मानेंगे, क्योंकि बहुत सारे एक्सपीरियंस थे मेरे घर वालों के और मेरे एक्सपीरियंस मेरे साथ थे। और उनको पता था अगर हम इसकी बात नहीं मानेंगे तो घर में आके तांडव मचा देगा। वही हुआ, मेरे घर वाले आए और उन्होंने बोला बेटा ऐसा है, अब हम तेरे को नहीं लेके जा रहे हैं और जब ये सेंटर वाले तेरे को भेजेंगे हम जब तेरे को लेके जाएंगे। <laughs> मैंने कहा अच्छा, ये तो तुम बहुत गलत बात कर रहे हो, और ये सोच लो अब चाहे छः महीने रखो चाहे एक साल, <laughs> छूटना तो मेरे को है, क्योंकि रिहाई तो एक ना एक दिन होनी है ना मेरी भी। और वहाँ से आने के बाद मैं फिर हाँ, सोचो क्या होने वाला है, घर में अंत तक क्या अंत तक होने वाला है। मेरी माँ बोली बेटा ऐसा है, उन्नीस साल हमने तेरे को सुना है, अब तू हमको सुनेगा। मैंने कहा ये साला एकदम चेंज कहाँ से आ गया इनके अंदर, और मेरे को झटका लगा था बड़ा सॉलिड। और मैंने अपने तरीके अपनाने में माहिर रहा। मैं कहा ठीक है, अगर ये ऐसे नहीं तो दूसरा तरीका अपनाता हूँ फिर मैं। और मैंने उस सेंटर के अंदर उनके अगेंस्ट काम करना शुरू कर दिया, क्योंकि मैं तो गलत हरकतों में शामिल रहा हूँ, गलत जगहों पे इन्वॉल्व हो रहा हूँ, गलत व्यक्तियों के साथ बैठता रहा हूँ। तो उस सेंटर के अंदर ही मैंने गंद मचाना शुरू कर दिया। और मैंने अपना हाथ काट लिया ब्लेड से और मैंने कहा भेजोगे कैसे नहीं, तुम ज़बरदस्ती रख ही नहीं सकते। जो वहाँ पे काउंसलर था, रियली मैं उसका बहुत शुक्रगुजार हूँ, वो आज यहाँ आया हुआ है कलकत्ता से, और उसने मेरे को बोला बेटा चाकू ले और मर, <laughs> क्योंकि मैं डराता था बहुत, धमकाता था बहुत, कहता हम तेरी बातों से डरने वाले नहीं हैं। मैंने कहा अब फंस गई रजिया गुंडों में, यहाँ मेरा कोई भी नाटक चलने वाला नहीं है। और वो समय गुजरता गया और दो महीने तक शायद मैं बड़ी इंसैनिटी में जिया वहाँ। और उस रिहैब सेंटर से, उस ग्रुप से मेरे को बहुत कुछ सीखने को मिला।
वो मेरी दूसरी फेलोशिपिंग थी और वो एक स्कूल था मेरे लिए। जब नौ महीने के बाद मेरे को बाहर भेजा गया तो शायद हंड्रेड परसेंट होनेस्टी नहीं थी मेरे अंदर, लेकिन कहीं ना कहीं ट्वेंटी थर्टी परसेंट मैं ईमानदारी लेके निकला था, क्योंकि मैं जिस सेंटर में जाता था नशा छोड़ने नहीं जाता था, मैं केवल डेंटिंग पेंटिंग के मकसद से जाता था, क्योंकि एक दिमाग में धारणा बन चुकी थी कि नशा मेरी ज़िंदगी को चला रहा है और अब मैं नशे के बिना चल नहीं सकता हूँ। लेकिन ये मेरी ज़िंदगी का एक सबसे बड़ा अननोन फेयर था कि मैं नशे से दूर एक अच्छी ज़िंदगी नहीं जी सकता हूँ यार। और जब मैं उस सेंटर से बाहर आया तो उस सेंटर से मेरे को मैसेज मिला narcotics anonymous का। और जब narcotics anonymous में मैं पहुंचा, अगर मैं आज दिल्ली एरिया की फेलोशिप देखता हूं तो मेरे को बड़ी खुशी होती है यार, क्योंकि जब मैं फेलोशिप में पहुंचा था तो तेरह या चौदह मेंबर होते थे और बड़ा डरा हुआ था, बड़ा सहमा हुआ सा मैं फेलोशिप में पहुंचा था। और मैं जब उस सर्कल के अंदर बैठता था तो मेरी नज़र मेंबरों के ऊपर पड़ती थी और विश्वास नहीं होता था कि शायद मेरी ज़िंदगी में ये दिन आ सकता है, जो मैंने खोया है वो मुझे मिल सकता है। क्योंकि मेरी ज़िंदगी में एक सबसे बड़ा मकसद है पीछे देखना नहीं है, मुझे आगे जाना है, रिकवर करना है अपने आप को, फिजिकली, मेंटली, फाइनेंशियली, इमोशनली। जो मैंने लोगों को दुख दिए, अपने आप से मैंने नुकसान किए हैं, हर एरिया में मेरे को आगे निकलना है। मेरे लिए recovery का आज भी वही मकसद है यार। लेकिन मैं बड़ा इम्पेशंस, बेसब्रा व्यक्ति हूँ। मैं जो करता हूँ ना उसका फल तुरंत चाहता हूँ, और वो मुझे कभी मिला नहीं और मैं नशा कर लेता था और मेरी समस्या का समाधान कभी हुआ नहीं और मैं मेरी गाड़ी वहीं पे आके अटक जाती थी। मैं मेंबरों की शेयरिंग को सुनता था, उनके चेहरों को देखता था, तो कुछ एक नया बदलाव सा मुझे नज़र आता था। अच्छे कपड़े पहने हुए, अच्छी बात करते हुए, और मेरे अंदर इतनी हिम्मत नहीं होती थी कि मैं उनके पास जाऊं और उनसे बातचीत करूं और उन्हें अपना दुख बताऊं, क्योंकि मेरे अंदर सबसे बड़ा, क्योंकि मेरी ज़िंदगी में बहुत सारे अननोन फेयर रहे हैं। मैं ये सोचता था अगर मैं अपनी ज़िंदगी की कहानी इनको बताऊंगा, ये मेरे को एक्सेप्ट भी करेंगे या नहीं, मुझे कहीं ठुकरा तो नहीं देंगे, क्योंकि मैं तो सब कुछ लुटा पिटा के आया हूँ अपने क्लासरूम में। क्योंकि हर इंसान ने मेरे को ठुकरा दिया था, सिर्फ मेरी माँ ने मेरे को गले लगाया था। और जो एक सबसे बड़ा अनमोल खजाना मेरी ज़िंदगी का, वही फेलोशिपिंग मेरे को मिली यार। मैं बड़ा घमंडी किस्म का इंसान था, मैं किसी के पास आगे बढ़ना नहीं चाहता था। मैं सोचता था कि मैंने नशा छोड़ दिया है, बहुत बड़ा तीर मार दिया है, ये लोग मेरे पास आएँ, मेरे से बात करें, मैं किसी के पास ना जाऊं, क्योंकि वो बचपन का जो लाइफस्टाइल था ना मेरा, वो वहाँ पे भी था।
लेकिन दोस्तों ये सच्चाई है, जब मैंने वो एक कदम आगे बढ़ाना शुरू किया तो ऑटोमेटिक मेरी ज़िंदगी में बदलाव आना शुरू हो गया और मैंने अपनी मन की बातों को बताना शुरू किया। बड़ा डरा हुआ था, बड़ा सहमा हुआ बैठा रहता था और जिस मेंबर ने मेरी, मेरे को हेल्प की, उसने एक फीडबैक मेरे घर वालों को दी कि इसको बीस रुपये रोज़ देने, उससे ज़्यादा देने नहीं है। उस समय उस मेंबर में बड़ा गुस्सा आता था। बीस रुपये मैं डेली घर से लेके चलता था और बस में मैं सफ़र करता था। आज मेरे को बड़ा अतीत मेरे को बहुत याद है, बहुत, क्योंकि मेरा एक स्लोगन है ना जो एक प्रोग्राम ने दिया, दिस टू शैल पास, ये समय गुजर गया बॉस, ये भी गुजरेगा। तो उस स्लोगन ने मेरी ज़िंदगी में बहुत मेरा को सपोर्ट किया यार। लेकिन उस स्लोगन के अंदर जो सबसे ज़्यादा सपोर्ट किया है मैंने अपने आप को, अपनी फीलिंग के साथ, मैंने उस फीलिंग को ओपन आउट किया यार। अभी जैसे मिक्की शेयर कर रहा था ना कि मुंह बंद कर दे, तो मैं तो मुंह बंद करना ही नहीं जानता था। मैं तो बक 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 बकता रहता था, कानों में कुछ सुनाई नहीं देता था, अच्छी बात समझ में नहीं आती थी। अच्छी बात बताने वाला, अच्छा रास्ता देने वाला मेरा बहुत बड़ा दुश्मन होता था। और मुझे ये चीज़ रिहैब में समझा दी गई थी कि बेटा अगर recovery में रहना है और नशे से दूर अच्छी ज़िंदगी जीना है तो इस जवान को ज़रा ताला लगा ले और जो कान के जो रुई हैं वो बाहर निकाल ले। और मैंने किया था ये काम, लेकिन सब कुछ एकदम समझ में नहीं आया, सब कुछ एकदम नहीं मिला। मैं उन मेंबरों के चेहरों को देखता था, अच्छे कपड़े पहने हुए होते थे, मोबाइल हाथ में, अंगूठियाँ गले में, चेन, और मैं उन सब चीज़ों की तरफ उत्साहित होना शुरू हुआ और उत्तेजना जागी मेरे अंदर कि मेरे को, मेरे पास भी ये सब चीज़ें होनी चाहिए। लेकिन उन सब चीज़ों को पाने के लिए जो मेरे को करना चाहिए था वो मैं करने के लिए तैयार नहीं था, क्योंकि उन सब कामों को करने के लिए मेरी ज़िंदगी में एक बहुत बड़ी चीज़ जो बचपन से आज तक मेरे साथ चली आ रही है, दर्द। और मैंने एडिक्शन के समय दर्द लिया, अपने बचपने में मैं दर्द लिया, लेकिन इन सब चीज़ों को पाने के लिए मैं दर्द लेने के तैयार नहीं था, क्योंकि उसका एक सबसे बड़ा कारण था कि जो भी मेरी डिमांड थी या जो भी मेरी रिक्वायरमेंट थी वो मेरी फैमिली फुलफिल करती थी। उन सब चीज़ों को पाने के लिए मैं तैयार नहीं था कि मेरे घर वाले, मैंने नशा छोड़ा है वो मेरे को दिलाएंगे। और मेरे अंदर एक चाहत थी, लगन थी, ईमानदारी थी, और मैं उन सब चीज़ों को पाना चाहता था, क्योंकि मैं लालची हूँ। मैं लालची हूँ क्योंकि जब से मैं इस fellowshipping में आ रहा हूँ, शायद मेरी ज़िंदगी में मेरे से कुछ खोया नहीं है, मैंने पाया ही पाया है। लेकिन उन सब चीज़ों को पाने के लिए मैंने मेहनत की है और जो चीज़ें मेरे को बताई गई या जो रास्ता मेरे को बताया गया उस रास्ते में मैंने चलना शुरू किया था। मेरी बात अधूरी रह गई थी, वो बीस रुपये वाली बात। और घर वाले बीस रुपये का ना, जब मैं मीटिंग करके घर जाता था, हिसाब मांगते थे और बड़ी प्रॉब्लम होती थी, बड़ा गुस्सा आता था और कभी-कभी मैं रिएक्ट भी कर देता था कि एक टाइम वो था कि तीन सौ रुपये रोज़ देते थे और आज बीस रुपये का हिसाब मांग रहे हो, कभी तीन सौ रुपये का हिसाब नहीं मांगा। और मैंने अपने स्पॉन्सर को ये बात शेयर की, क्योंकि इस फेलोशिपिंग में मेरे को बहुत सारी चीज़ें मिली और उसने मेरे को एक रास्ता दिया था कि बेटा तू घमंडी इंसान है ना, तो तड़ी से जा और उनके मांगने से पहले अपनी जेब से पैसे निकाल, ये लो दो रुपये बचे हैं, ये लो तीन रुपये बचे हैं। और मैंने वो करना शुरू किया। हाँ, और उनके बोलने से पहले मैंने वो काम करना शुरू कर दिया और वो दिखावा मेरी ज़िंदगी में बदल गया यार। मेरे को याद है वो पहला दिन मैं फेलोशिप में पहुंचा, मेरे को हक किया गया और उठा लिया था मेरे को। शायद मेरा दिमाग कहता है कि तेरह चौदह मेंबर थे शायद इसलिए, लेकिन नहीं, ये चीज़ नहीं थी यार। वो एक प्यार था, अनकंडीशनल था। और मुझे बोला गया कि आप वापस आते रहो, हमें आपकी ज़रूरत है। मैं कहता था साला मेरे जैसे नशेबाज की मेरे घर वालों को ज़रूरत नहीं है और ये कह रहे हैं कि हमें तुम्हारी ज़रूरत है। और वहाँ चाय वगैरह पी और उसके बाद जब मीटिंग ख़त्म हुई तो मेरे को लगा था यार कि मेरी ज़िंदगी में मेरे को एक रास्ता भगवान ने दे दिया है और शायद मेरी ज़िंदगी में कुछ कुछ हो सकता है। सब कुछ नहीं था उस समय दिमाग में, लेकिन ये था कि कुछ हो सकता है। ये तो आज समझ में आता है कि सब कुछ हो सकता है। अगर मैं इस फेलोशिपिंग से जुड़ा हुआ हूँ तो सब कुछ हो सकता है मेरी ज़िंदगी में यार। एवरीथिंग इज़ पॉसिबल. कोई भी काम ऐसा नहीं है जो मैं नहीं कर सकता हूँ। लेकिन इस मैंने मेरी ज़िंदगी को बर्बाद किया। मैं अकेला अपनी ज़िंदगी को ना तो चला सकता हूँ और ना ही अपनी ज़िंदगी में कर सकता हूँ। मुझे ज़रूरत है, मैं अपाहिज हूँ यार आज भी, मुझे ज़रूरत है इस फेलोशिपिंग की, आप सब भाइयों की, ये बारह कदम, ये प्रार्थना, ये ट्रेडिशन, इन सब की मेरे को ज़रूरत है यार। और मेरे को एक जो recovery का प्रोसेस बताया गया, नब्बे दिन नब्बे मीटिंग आपको करनी है यार। मैं ये सोचता था यार मैंने तो मैं जो अठारह साल में इतनी सारी मेहनतें की हैं, इतनी बार नशा छोड़ा, ये नब्बे दिन और नब्बे मीटिंग का क्या फंड है, इसमें कौन सा चमत्कार होने वाला है। क्योंकि एक चीज़ और भी मेरे को बताई गई कि यहाँ वापस आते रहोगे तो आपकी ज़िंदगी में चमत्कार होगा या चमत्कार होते हैं। और सबसे बड़ी चीज़ थी, अगर recovery में रहना है तो दो चीज़ों का तेरे को त्याग करना पड़ेगा, अपनी इच्छा और अपनी मनमानी। और ये दोनों चीज़ें मेरे लिए कठिन थी, दोनों चीज़ें बहुत कठिन थी, क्योंकि बचपन से ही चली आ रही थी मेरे साथ मेरी इच्छाएं और मेरी मनमानी। मैं अपने तरीके से सब कुछ करना चाहता था। और क्योंकि रिहैब से आया था और एक अंदर लगन आ चुकी थी कि यार नशा नहीं करना है, चाहे कुछ भी हो जाए, उसके लिए जितना मर्जी दर्द उठाना पड़े मैं उठाने के लिए तैयार हूँ। और मैंने वो काम करना शुरू किया फेलोशिपिंग के सहारे। फेलोशिपिंग में बैठ के अपनी मन की कहानियाँ बतानी शुरू की। और जब मैं शेयरिंग करता था तो बहुत डरता था मैं कि कहीं जो शेयर कर रहे हैं वो मेरा नाम ना ले दे या कुछ शेयरिंग करने के लिए ना बोल दे, क्योंकि मैं स्कूल में भी सबसे पीछे बैठता था और जिस सेंटर में था वहाँ भी सबसे पीछे बैठता था। तो क्लासरूम में मैं जब बैठता था तो भी डरा हुआ था कि मेरा नाम ना ले दे ये, क्योंकि मैंने बिना नशे के कभी बोला ही नहीं। मैं तो नशा करके शेर बनता था, बिना नशे के मैंने कभी किसी का सामना नहीं किया। और ये recovery का एक फ्रूट्स है मेरे लिए कि आज मैं बिना नशे के एक मज़ा कर रहा हूँ अपनी ज़िंदगी का। लेकिन इस मज़े के अंदर बहुत सारी चीज़ें मैंने की हैं। मैं जब इन सब चीज़ों को प्राप्त करना चाहता था तो मैंने अपने स्पॉन्सर को शेयर किया कि यार मेरे को अब ना प्रॉब्लम आने लगी, गिल्ट आता है मुझे अब कि मैं डेढ़ दो साल recovery के हो गए हैं और अभी मैं अपने घर वालों पे डिपेंड हूँ, तो मैं कुछ काम करना चाहता हूँ। और उसने कहा यार अगर ये बात तेरे दिमाग में आई है और अंदर आई है तो बड़ी अच्छी चीज़ है, काम कर। लेकिन वही मैंने तो कुछ किया ही नहीं ज़िंदगी के अंदर, मैंने तो नशा ही किया केवल, या घर वालों के बलबूते पे सारा इच्छाओं को पूरा किया है, तो काम कहाँ से करूँगा? क्योंकि काम तो मैं वो करना चाहता था, एयर कंडीशन ऑफिस होना चाहिए, टेबल चेयर अच्छी मिलनी चाहिए और टेबल के ऊपर एक बैल होनी चाहिए ताकि मैं बैल मारूँ और मिनट से पहले मेरे मेरे को कोई सुने, मेरे को वो जॉब चाहिए। मेरी क्वालिफिकेशन इतनी नहीं कि मेरे को कोई ऐसी जॉब मिल जाए, मेरा कोई लाइफ का एक्सपीरियंस ऐसा नहीं जो मेरे को ऐसा कोई काम मिल जाए। और मैंने अपने स्पॉन्सर को फ़ोन किया और उसने मुझे एक एडवाइस दिया कि बेटा न्यूज़पेपर उठा और उसमें बहुत सारी वैकेंसियाँ होंगी। मैंने न्यूज़पेपर उठाया, किसी में सिक्योरिटी गार्ड की ज़रूरत है, किसी में एक चपड़ासी की ज़रूरत है। और मैंने उसको फ़ोन मारा, मैंने कहा यार उसमें तो कोई जॉब ही नहीं है, कोई भी जॉब नहीं है उसके अंदर। तो कहता है ऐसा तो हो नहीं सकता है। मैं कहा नहीं ऐसा ही है। और उसने बोला ठीक है बेटा तू एक बार मेरे पास आ जा, फिर मैं तेरे को दिखाता हूँ कि कितनी सारी जॉब है। क्योंकि वो हकीकत थी, सच्चाई थी, मैं उनको करना नहीं चाहता था। और जब मैं उसके पास पहुँचा तो उसने दुनिया भर की जॉब दिखा दी मेरे को, कह रहा देख जा और बातचीत करके आ। तो मैं अपने तरीके से काम करना चाहता हूँ, मैंने जो खोया है वो लेना चाहता हूँ। और मेरे को ये सब चीज़ बता दी कि जो तू खो के आया है अपने तरीके से अगर लेना चाहता है वो नहीं मिलेगी, उसके लिए कुछ करना पड़ेगा। मैंने उसको ये सब चीज़ें शेयर करता था फेलोशिपिंग की कि मैं क्लासरूम में बैठता हूँ, मेरा ध्यान उस तरफ रहता है। कहता है लेकिन तू कुछ मत कर, तू वापस आता रह, बस करता रहा। क्योंकि इस क्लासरूम में मेरे को मिल गया था स्पॉन्सर, मेरे को चूज़ करना है, स्पॉन्सर बनाना है, क्योंकि स्पॉन्सर मेरे लिए एक मेरा मार्गदर्शक है यार, बहुत बड़ा मार्गदर्शक है और मेरी recovery में उसका बहुत बड़ा हाथ रहा है। वो एक दिन मुझे एक ऐसी सोसाइटी में लेके गया जहाँ मैंने सपने में भी नहीं सोचा था कि मेरे जैसे नशेबाज को वहाँ पे ऐसी सोसाइटी मिलेगी यार बैठने के लिए। और मैं वहाँ गया उसके साथ, लेकिन वहाँ पे जो बातें हो रही थी ना वो मेरे मुताबिक नहीं थी। और पाँच मिनट के अंदर मैं अनकंफर्टेबल हो गया और मैं वहाँ से उठ के बाहर आ गया यार। और बाहर आने के बाद मैंने सिगरेट जलाई और थोड़ी देर के बाद वो बाहर आया और मेरे को बोला क्या हुआ? मैं कुछ नहीं, मैं सिगरेट पीने आया था। क्योंकि कहीं कहीं मैं अपनी फीलिंग से भी डिसऑनेस्ट हो जाता था और उसने मेरे को बड़ा क्लियरली एक मैसेज दिया कि बेटा सच्चाई तो ये है कि जो तू चाहता है, तेरे तरीके से बातें हो, तेरे तरीके से माहौल हो, वो सब चीज़ें तेरे तरीके से नहीं मिल रही, इसलिए तेरे को प्रॉब्लम हो रही है और इसलिए तू बाहर आया है। तब मैंने उसको बोला कि हाँ यार ये सच्चाई थी। तो बहुत सारी चीज़ें मेरी ज़िंदगी में मेरे स्पॉन्सर ने मेरे को बहुत सपोर्ट किया यार चलने के लिए। मीटिंग के बाद कभी डिनर का प्रोग्राम होता था, जेब में पैसे नहीं होते थे तो मेंबर मेरे को सपोर्ट करते थे कि चले यार खाना खा के आते हैं। लेकिन मेरी ईगो मेरे को बोलती थी मेरी जेब में पैसा नहीं है और ये सब पैसे देंगे तो ठीक नहीं है वो। लेकिन उन्होंने मेरे को बोला कि जब तेरे को मिलेगा तो इसको पास पास ऑन कर देना, क्योंकि ये प्रोग्राम ही बेसिकली पास इट ऑन का है, मेरे को आगे बांटना है यार, क्योंकि मेरे को जो मिला है वो मेरे को आगे देना है। लेकिन मैं आगे जब भी कुछ दे सकता हूँ कि जब मेरे पास कुछ होगा। अगर मेरे पास ही कुछ नहीं होगा तो मैं किसी को क्या दे सकता हूँ यार, क्योंकि मैंने तो लिया ही लिया है। और मेरा एक सबसे बड़ा सपना था कि मैं ज़िंदगी में आगे जाऊँ और बहुत कुछ करना चाहता था, और आज उस भगवान ने मेरे को उस मुकाम पे पहुँचाया हुआ है यार। काफ़ी सपोर्ट रही मेंबरों की, और ऐसा नहीं है कि फेलोशिपिंग के अंदर मैं सबको प्यार करता हूँ। मेरे कुछ लिविंग मेंबर हैं जिन्हें मैं बहुत प्यार करता हूँ, लेकिन हाय हेलो मैं हर मेंबर से करता हूँ, क्योंकि मैंने कभी रिश्तों को अहमियत नहीं दी थी। मैं हमेशा बिगाड़ता हुआ आया था। मैं आज की डेट में रिश्ते बनाता नहीं हूँ यार, क्योंकि मेरे को अपने कर्मों को बदलना है यार, अपने कर्मों को ठीक करना है। मेरा व्यवहार अपने आप रिश्ते बना देता है, क्योंकि मैं शुरू में ऐसे ही था। मैं जाता था नशा छोड़ के, मैं घुसता था कि मैं ठीक हो गया हूँ, अब मैं सबको सुधार दूंगा। जब मैं सेंटर से बाहर गया था तो मैं अपनी मदर को बोल रहा था, प्रोग्राम प्रोग्राम की बातें सिखा रहा था उनको कि आज नशा नहीं करूँगा। मेरी माँ कह रही क्या कल नशा करेगा? तो मैं ऐसा था यार, तो मैं दूसरों को प्रोग्राम समझाता था, लेकिन ये प्रोग्राम तो मेरे लिए यार, खुद के लिए। और मैं जब वो प्रोसेस में घुसा नब्बे दिन नब्बे मीटिंग वाली में, मैंने एक मीटिंग मिस नहीं की, एक दिन की मीटिंग, और मैं रेगुलर हो गया उसके अंदर। और जैसे जैसे मेरे को कीड़ा पड़ा था एडिक्शन का, वो धीरे धीरे मेरे को एक डिपेंडेंसी हो गई मीटिंग की, और बड़ी पॉजिटिवली रही, वो आज भी है, क्योंकि इस मीटिंग के सहारे, मेंबरों के सहारे मेरी ज़िंदगी चल रही है। और मैंने हाथ खड़े कर दिए थे कि अब मैं अपनी ज़िंदगी को अपने तरीके से नहीं जीऊँगा। और सबसे ज़्यादा आभारी हूँ मैं इस बात का कि अर्ली recovery में जो चीज़ें मेरे को बताई गई कि मेरे को किस तरीके से चलना है और किस तरीके से जीना है, वो मैंने की यार। मैंने बड़ी अपनी इच्छाओं को मारा। मैं अच्छे कपड़े पहनते हुए किसी को देखता था, मेरे मन में एक इच्छा जागती थी यार मेरे पास भी होनी चाहिए। मेंबरों के साथ अगर मैं मार्केट में जाता था, वो कुछ खरीद रहे होते थे, मेरी फीलिंग बड़ी लो हो जाती थी कि यार ये खरीद रहे हैं और मैं कुछ नहीं खरीद रहा हूँ, मैं बेचारा। हाँ, लेकिन ये विश्वास आ चुका था कि अगर मैं बताए हुए रास्ते पे चलूँगा, ये सब चीज़ें मेरे पास होंगी, ज़रूर होंगी। और मैंने उस रास्ते पे चलना शुरू कर दिया था। और हकीकत में मैंने जब जॉब किया अर्ली recovery के अंदर साढ़े सात सौ रुपये महीना, और उस साढ़े सात सौ रुपये महीने के अंदर मेरे को बड़ा झटका लगता था। और उस साढ़े सात सौ रुपये महीने को अपने आप को मैनेज करना मेरे लिए बड़ा ही मुश्किल काम था, बहुत ही मुश्किल। लेकिन मैं बातचीत करता रहता था, शेयरिंग करता रहता था, कोई चीज़ समझ में नहीं आती थी तो मैं उसको शेयर करता था और मेरे को रास्ते मिलने शुरू हो गए कि अपने आप को साढ़े सात सौ रुपये में तेरे को कैसे मैनेज करना है यार। सौ डेढ़ सौ रुपये का ब्रेकफास्ट, कॉस्मेटिक्स का मैं परफ्यूम्स वगैरह का बड़ा शौकीन रहा हूँ शुरू से, तो मैं हर महीने दो सौ ढाई सौ रुपये का कॉस्मेटिक ख़रीदता था, सौ रुपये पे कर देता था, बाकी अगले महीने देता था। और जब साढ़े सात सौ रुपये की मेरी जो जॉब थी, जो मेरे को मंथली सैलरी मिलती थी, उसमें मैंने अपने आप से एक कमिटमेंट की थी और मैं उस पर खरा उतरा था। मेरे को बड़ी खुशी हुई थी। मैंने हर महीने सौ रुपये बचाने होते थे, हर महीने सौ रुपये, और वो सौ रुपये बचा रहा था मैं अपनी मदर के लिए, क्योंकि मेरी मदर ने बहुत दुख देखे, बहुत दुख, क्योंकि बचपन से बिगड़ा हुआ था, नशा आने के बाद तो और बिगड़ गया था। और वो इच्छा जागरूक हुई थी कि नहीं यार, मैंने अपनी माँ को दुख नहीं देना है, अब चाहे कुछ भी हो जाए। और वो सौ रुपये में बचाता गया, बचाता गया। जब तीन हज़ार रुपये मैंने जोड़े तो मैंने अपनी मदर की एक रिंग बना के दी थी गोल्ड की। और मैंने जब अपनी मदर को वो रिंग पहनाई, मैं दोस्तों हकीकत में नहीं बता सकता कि मेरी मदर जो थी बहुत खुश हो रही थी और वो बता रही थी आस पड़ोस में ना कि आ, मेरा जो बेटा है आज वो इस काबिल हो गया यार। लेकिन उस काबिलियत के पीछे सारा सहयोग आप सब भाइयों का है यार, इस प्रोग्राम का है। और उस दिन मेरी मदर बड़ी खुश हुई और उसने भगवान को बोला कि भगवान मैं तेरा बहुत शुक्रगुजार हूँ कि जो मेरा बेटा एक गलत रास्ते पे चला गया था वो तूने वापस कर दिया है। और मेरे लिए नशा छोड़ने के बाद दूसरा जीवन था यार, एक नया जीवन। और मेरे घर के अंदर आज मेरे बायोलॉजिकल बर्थडे की कोई भी खुशी नहीं होती है यार। मेरा बर्थडे फर्स्ट मार्च को आ रहा है और मेरे घर वाले फरवरी के अंदर शुरुआत कर देते हैं, भाई कुछ बोलता है, सिस्टर कुछ बोलती है, सब कुछ देने के लिए तैयार रहते हैं और बड़ी खुशी होती है वो दिन। और मैं उस दिन को भूलता भी नहीं हूँ। शायद आज दस तारीख है और मैं दिन गिन रहा हूँ कि एक तारीख कब आएगी, क्योंकि इस प्रोग्राम में आने के बाद सबसे बड़ी सौगात मेरे लिए ये है कि मैं एक बार भी रिलैप्स नहीं हुआ हूँ। सबसे बड़ी सौगात मेरे लिए ये है। और इस रिलैप्स ना होने के कारण सबसे बड़ा जो हाथ है जैसा आपने रास्ता मेरे को दिया उस रास्ते पे चल रहा हूँ। सबसे बड़ा हाथ इस चीज़ का है, अपनी मनमानी नहीं करता हूँ। धीरे धीरे recovery का टाइम बढ़ता गया और दूसरे लोगों की तरफ मेरा अट्रैक्शन शुरू हुआ। और जैसे कि प्रोग्राम में एक चीज़, एक सेकेंडरी एडिक्शन, और लेकिन मैंने सेकेंडरी एडिक्शन में फंसने के बाद जो भी काम किया, कंधा अपना इस्तेमाल किया। कहीं मैं अर्ली recovery में इन सारे चीज़ों में फंस जाता तो शायद मेरी ज़िंदगी में नशा आ जाता, क्योंकि आज के दिन मैं कई भाइयों की मुंह से ये सुनता हूँ, नशा नहीं करना है, बाकी सब कुछ करना है यार। तो मेरे को ना बड़ा वो झटका लगता है, एक झटका, क्योंकि मैं जिस रिहैब से आया था और आप सब भाइयों के बीच में आया, तो उस समय की जो मेरे को शेयरिंग सुनने को मिलती थी उसमें बहुत कुछ मेरे को मिलता था यार, कि मेरी प्रॉब्लम मेरा नशा नहीं है, मेरा खुद की समस्या मेरा व्यवहार है। क्योंकि मैं वही अजय हूँ यार, आज से दस साल पहले वाला अनएक्सेप्टेड पर्सन। ना समाज एक्सेप्ट करता था, ना परिवार के लोग एक्सेप्ट करते थे, और रिश्तेदार तो बुलाते ही नहीं थे। वो कहते थे अगर ये इसको बुलाया, इसके घर वालों को बुलाया तो कुछ ना कुछ इन्होंने मांग लेना है और हमारे घर का जो फंक्शन है वो भी ख़राब कर देना है। तो इस चीज़ से मेरे को आइडेंटिफिकेशन नहीं मिलती थी यार, बिल्कुल भी, क्योंकि नशा तो मैंने बहुत बार छोड़ के आ चुका था रिहैब सेंटर से, कई बार, लेकिन मैं बार बार नशा करता था। और मैंने उस तरीके से अपने ऊपर काम करना शुरू किया और थोड़ा सा recovery का समय बढ़ा और मैं फंस गया सेकेंडरी एडिक्शन के अंदर। क्योंकि मैं परफेक्ट नहीं हूँ, मैं आज भी अपनी ज़िंदगी में मज़े को प्राप्त करना चाहता हूँ। मैं आज किसी भी कीमत में अपने मज़े को खोना नहीं चाहता हूँ। ये हकीकत है, ये सच्चाई है। अगर मैं अपनी ज़िंदगी को आज अपनी ज़िंदगी के अंदर से मज़े को ख़त्म कर दूँगा तो मैं बहुत बड़ा झूठा इंसान हूँ। लेकिन आज वो मज़ा लेने के जो तरीके हैं वो थोड़े से बदल गए हैं। मैं आज कपड़े पहनने में मज़ा लेता हूँ, मैं आज घूमने में मज़ा लेता हूँ, मैं खाने में मज़ा लेता हूँ। मैं जब अकेला अगर गाड़ी भी ड्राइव कर रहा होता हूँ तो मैं, मेरी जो एक चॉइस है वो ओल्ड कलेक्शन है। मैं गाने सुनते सुनते मज़ा लेता हूँ, आज नशे में मज़ा नहीं लेता हूँ यार। क्योंकि ये मेरे को बड़ा ब्रीफली मालूम हो चुका था कि अगर मैं नशा करूँगा तो किसी भी समस्या का समाधान नशा नहीं है यार मेरी ज़िंदगी में। तो मेरा अपनी लाइफ का यही अनुभव है कि यार मेरी ज़िंदगी में ये फेलोशिपिंग है, आप सब भाई हो, तो मैं सिक्योर हूँ, सिक्योर, क्योंकि ये जो गोलदार है ना, इसमें मैं अनसिक्योर नहीं हूँ। अगर आज मैं किसी भी स्टेट में जाता हूँ तो मेरे को सिर्फ एक काम करने की ज़रूरत होती है, कॉल, और मेरे को दस भाई वहाँ पे घेर लेते हैं यार। कितना अनकंडीशनल लव है यार। अगर मैं घर वालों को भी फ़ोन करता हूँ, वो कोई कहता है यार मैं किसी काम से जा रहा हूँ, मुझे कोई घर में काम है, लेकिन मैं किसी मेंबर को अगर फ़ोन मारता हूँ वो फट आते हैं। ये लव है यार, एक अनकंडीशनल प्यार जो मेरे को मिला है यार, इसकी कोई कीमत नहीं है यार। इसका सबसे बड़ी कीमत है कि मैं इस क्लासरूम से जुड़ा हूँ, आप सब भाइयों के इस बीच में हूँ यार। मेरे को याद है यार, जब से मैं recovery में हूँ, मैंने शायद मेरी ये दूसरी कन्वेंशन है क्लीन, गैम्बलिंग से क्लीन। और जब मैं दिल्ली से चला, जब मैं दिल्ली से चला था तो मैंने अपने आप से कमिटमेंट ली थी, और मैं देख रहा हूँ कि उसके अंदर सबसे बड़ा हाथ मेंबर, सर्विस, इन दोनों का बहुत बड़ा हाथ है यार। क्योंकि आज चॉइस है मेरे पास, ऐसा नहीं है कि कुछ मेंबर ऐसे नहीं है मेरे कान में आके नहीं बोलते चलना भाई कोने में, ऐसा नहीं है, वो भी हैं, लेकिन आज चॉइस है मेरे पास, क्योंकि मैं अपने वादों पे कभी खरा नहीं उतरा। मैं हमेशा कहता रहता कल नशा कल से छोड़ दूंगा, लेकिन कल नहीं आई यार ज़िंदगी में। क्योंकि जो सबसे बड़ी चीज़ इस प्रोग्राम ने मेरे को दी है, one day at a time, आज का दिन। और मैं जब सवेरे उठा तब भी मैंने भगवान से आज यही प्रार्थना की थी कि भगवान आज का दिन मेरे को गैम्बलिंग से दूर रख लेना बस। और मेरे को रास्ते मिले हुए हैं, सर्विस सबसे बड़ी चीज़ सर्विस। और मैं गया और मैंने एक कमिटमेंट और करके आया। मैं कहा फूड चेयर को मैंने बोला कि आज मैं वॉलेंट्री करना चाहता हूँ शाम को। मेरे पास रास्ते हैं आज, मेरे पास चॉइस है आज। मैं किसी को ब्लेम नहीं करूँगा कि किसी ने मेरे को फंसाया, नहीं, मैं फंसना चाहता हूँ, ये सच्चाई है। आज मैं फंसना नहीं चाहता हूँ किसी भी कीमत पे, तो नहीं फंसूंगा यार। तो इस fellowship ने तो मेरे को वो दिया यार जो किसी ने नहीं दिया, लेकिन ज़रूरत है मेरे को लेने की। मैं किस तरीके से उसको ले रहा हूँ यार, अपनी ज़िंदगी को किस तरीके से मज़े में गुजार रहा हूँ यार। तो आज मेरी ज़िंदगी में बहुत मज़े हैं, ऐसा नहीं है कि मज़ा नहीं है, समस्याएं भी हैं, लेकिन समस्याओं का समाधान आप सब भाइयों से मैं ले लेता हूँ यार। ये बारह कदम, ये प्रार्थनाएं मेरे को दे देती हैं, क्योंकि मेरी ज़िंदगी का अनुभव रहा है हमेशा दूसरों को बदलने का, हाँ, अपने आप को कभी बदला नहीं है। तो प्रोग्राम ने मेरे को एक चीज़ सिखा दी है, बेटा अपने आप को बदलता रहेगा तो तेरी ज़िंदगी आगे बढ़ती रहेगी। और मेरा सपना है आगे बढ़ने का, और शायद मैं जब से recovery में मैं पीछे मुड़ के देखा भी नहीं है और ना मैं देखना चाहता हूँ, लेकिन अतीत को साथ लेके चलता हूँ, अतीत को ज़रूर साथ लेके चलता हूँ, क्योंकि मैं भटक जाता हूँ आज भी, मेरे कभी कभी कॉलर खड़े हो जाते हैं, लेकिन इस फेलोशिपिंग के अंदर ना तो मेरे कॉलर खड़े हुए हैं और ना ही मैं खड़े करना चाहता हूँ, क्योंकि मेरे को ज़िंदगी मिली है इस fellowship से, आप सब भाइयों से, आप सब भाइयों की शेयरिंग से। अगर कॉलर ही खड़े करने हैं तो मेरे लिए बाहर की दुनिया बहुत है यार, वहाँ मैं अपने कॉलर खड़े कर सकता हूँ, लेकिन इस क्लासरूम में नहीं। तो दोस्तों समय हो रहा है और मैं बहुत ही आभारी हूँ कि <laughs> आप सब भाइयों का कि मेरे लिए कन्वेंश मेरे लिए जो कन्वेंशन है, एक गैम्बलिंग से क्लीन है। और मैं भगवान से यही प्रार्थना करता हूँ कि मैं जिस कन्वेंशन में जाऊँ, उस कन्वेंशन में, क्योंकि मेरे लिए नशा है। अभी दिवाली से पहले मैं फंस चुका था और उसमें मैंने दो तीन चीज़ गंवा दी अपनी। और गंवाने के बाद मैं होश में आता हूँ। एक गाना है, गंवाने के बाद होश में आए तो क्या हुआ? तो भैया, मेरे को रास्ता मिला हुआ, मैं बचना चाहता हूँ। तो मेरा आ, हर उस नए भाई से ही सिर्फ अनुरोध है, कह सकता हूँ कि ये प्रोग्राम, ये फेलोशिपिंग, ये सर्विस मेरी ज़िंदगी में एक बहुत बड़ा हाथ है आगे बढ़ने का। अगर मैं इन सब चीज़ों को करूँगा तो मैं ज़िंदगी में हंड्रेड परसेंट आगे जाऊँगा। दुनिया की कोई भी ताकत मुझे पीछे नहीं कर सकती यार। अगर पीछे होऊंगा तो केवल मैं खुद हो सकता हूँ यार। थैंक यू फॉर लिसनिंग यार। आज के दिन मैंने कोई नशा नहीं किया यार। आज का।